हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। अब भाई सीयूईटी के एडमिशंस प्रोसेसेस लगभग समाप्त हो चुके हैं, लेकिन जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं नेक्स्ट ईयर के लिए 2023 के लिए, उनके लिए ये जानकारी बहुत ज़रूरी हो जाती है कि आने वाले समय में जो हम ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन करने वाले हैं उसके लिए जो यूनिवर्सिटी या जो कॉलेज लेना चाह रहे हैं, क्या वो कॉलेज हमारे लिए सबसे बेहतर होगा या नहीं होगा, कैसे पता चलेगा ये सारी चीज़ें? ये पता चलेगी जब हम उस कॉलेज या यूनिवर्सिटी के बारे में सारी जानकारी रख पाए। इसी के लिए हमारा ये चैनल सेगमेंट है जिसमें हम बात करते हैं कॉलेज और यूनिवर्सिटी के कंपैरिजन की। अब भाई यहाँ कंपैरिजन हम कर रहे हैं तो प्रोमिनेंट यूनिवर्सिटीज में या दो प्रोमिनेंट कॉलेजेस में, ताकि आप अपने फ्यूचर को अच्छा करने के लिए ये सारी जानकारी आप पता कर पाओ कि वो कॉलेज हमें फ्यूचर में क्या फायदा दे सकता है। फायदा इन द सेंस क्या हो सकता है आपका, यहाँ पे केवल पढ़ाई की बात नहीं है, पढ़ाई के बाद आगे का करियर हो जाता है और बहुत सारी चीजें होती है जो एक बच्चे को जरूरी होता है जानना, इसीलिए हम लेके आए हैं। और आज हम इस कंपैरिजन वीडियो में बात करने वाले किसकी, तो बहुत ही प्रोमिनेंट कॉलेज है दिल्ली यूनिवर्सिटी के और लेडी कॉलेजेस हैं, मतलब केवल गर्ल्स के लिए है। एक तरफ है कौन सा, lady shri ram college, और दूसरी तरफ है कौन सा, gargi College. ये भी गर्ल्स कॉलेज है और दोनों दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड कॉलेज है और दिल्ली में सिचुएटेड है। हालांकि कंपैरिजन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है तब जब बात करते हैं कि एक ही जगह पर, एक ही अच्छी जगह पे दोनों में और अच्छे क्या है। तो हालांकि बहुत सारे बच्चे जानते हैं इन सारी चीजों को, फिर भी हम यहाँ और सारी चीजों को क्लियर करने वाले हैं। आपको क्या करना है, आपको यहाँ वीडियो लास्ट तक देखना है ताकि पूरी जानकारी आपको समझ आ जाए। दोस्तों में शेयर जरूर करना है ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंचे, और चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि सारी जानकारी सीयूईटी की आपको यही इसी चैनल पर मिल पाए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं lady Shri Ram versus Gargi college. भाई gargi College और lady shri ram college की अपनी राइवलरी चलती है। क्यों चलती है? एक तो गर्ल्स कॉलेज है और गर्ल्स में समस्या ये होती है कि ये बहुत जल्दी दुश्मन बना लेती हैं, दोस्त बहुत कम बनाती हैं, जल्दी दोस्त नहीं बनती। हाँ गर्ल्स के साथ ये समस्या है, लेकिन हाँ राइवलरी बड़ी जल्दी हो जाती है कि यार वो कैसे, वो कैसे। अब मजा आएगा यहाँ, कैसे आएगा। चलिए पहले तो एस्टैब्लिशमेंट और ओवरव्यू देख लेते हैं कि क्या कैसा एस्टैब्लिशमेंट है यहाँ पे। lady shri ram college को हम यहाँ पे लेने वाले हैं आपके आपके लेफ्ट हैंड पे और मेरे राइट हैंड पे, और यहाँ gargi College यहाँ पर अपोजिट आ जाएगा। भाई ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट की बात करें तो 1956 में lady Shri Ram college of commerce है ना, ये एस्टैब्लिश किया गया था। वहीं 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 कुछ समय बाद, लगभग 10-12 साल बाद gargi College को 1967 में एस्टैब्लिश करा गया था। इनकी अगर बात करी जाए एफिलिएशन की तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से एक्रेडिशन मिला हुआ है इनको नेक के द्वारा। लेडी श्रीराम को ए प्लस यहां पर रैंकिंग दी गई है, एक्रेडिशन मिला हुआ है और यूजीसी के द्वारा इनको रिकॉग्नाइज भी किया गया है। साथ ही साथ अगर हम gargi College की बात करें तो यहां पर यह भी पब्लिक यूनिवर्सिटी, ऑब्वियस सी बात है, नेक के द्वारा।
ए सर्टिफाइड किया गया, ए ए प्लस नहीं है, ए सर्टिफाइड किया गया है यूजीसी और एआईएसएचई इनके द्वारा इनको क्या किया हुआ है, अप्रूवल भी मिला हुआ है। हालांकि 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 इंफ्रास्ट्रक्चर में बात कर लें दोनों की तो भैया ऑडिटोरियम जो बिल्कुल जरूरी होता है, हर कॉलेज में जरूरी होता है, बिना ऑडिटोरियम के कैसे काम होगा। जो भी आपके फेस्ट है, प्रोग्राम है या कोई भी कॉन्फ्रेंस होनी है, किसी भी प्रकार की यहाँ जानकारी मिल रही है तो हमें ऑडिटोरियम चाहिए। बिल्कुल ऑडिटोरियम यहाँ पे है और भाई साहब ऑडिटोरियम आपके गार्गी कॉलेज में भी है बिल्कुल। इसके अलावा यहाँ बात करें सेमिनार हॉल की, कैफेटेरिया की, लाइब्रेरी, बैंक फैसिलिटी, कंप्यूटर की लेबोरेटरी वगैरह सारी व्यवस्था है, स्टैटिस्टिक्स लैब है, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स है, फैसिलिटीज में बहुत सारी फैसिलिटीज यहाँ लेडी श्रीराम को है। वहीं अगर बात करें तो क्लासरूम्स हो गए, लेबोरेटरीज हो गई, library, medical centre, cafeteria, sports facilities, तमाम वो सुविधाएं जो जरूरी होती है किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज के लिए यहाँ पर आपको मौजूद हो जाएगी। गार्गी कॉलेज के साथ है कि इनका स्वयं का खुद का एक हॉस्टल नहीं है, वो एक समस्या का विषय है, बाकी मिल जाते हैं हॉस्टल, ऐसी बात नहीं है। चलिए रैंकिंग को देख लें दोनों की, दोनों की रैंकिंग में क्या चेंजेस हैं। तो भैया यहां पर फर्स्ट रैंक मिली है किसको, lady shri ram college को आर्ट्स और एजुकेशन इंडिया टुडे के द्वारा फर्स्ट रैंक है। इसके अलावा यहां पर सेकंड रैंक इसको कॉमर्स एजुकेशन में मिली है इंडिया टुडे के द्वारा। थर्ड रैंक जो है मास कॉम में इनको इंडिया टुडे के द्वारा मिली, किसको, lady shri ram college को। वहीं गार्गी की बात करें हम यहां पर तो सोलहवीं नंबर की रैंकिंग एनआईआरएफ के द्वारा इनको 2020 में दी गई थी कॉलेजेस की रैंकिंग में। और इसके अलावा इंडिया टुडे ने गार्गी कॉलेज को चौदहवें नंबर पर फोर्टीन प्लेस पे रखा है साइंस में, नाइन्थ प्लेस पे रखा है आर्ट्स में और फोर्टीन प्लेस में यहां पर कॉमर्स कॉलेज में टोटल 2020 की रैंकिंग में इनको रखा हुआ है। इसके अलावा कोर्सेज की बात कर लें दोनों कॉलेजेस के कंपैरिजन की, तो भाई साहब lady Shri Ram college BA honours, मतलब ये अंडर ग्रेजुएशन प्रोग्राम है जिसमें बीए ऑनर्स ऑब्वियसली बात है बहुत इंपॉर्टेंट है। साइकोलॉजी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, इंग्लिश हो गया, journalism, sociology, political science, philosophy, history और संस्कृत, इन सब में क्या है भैया अंडर ग्रेजुएशन बीए ऑनर्स के प्रोग्राम कराती है। वहीं अगर हम बात करें एमए की, एमए मतलब पीजी प्रोग्राम की बात चल रही है, तो psychology, economics, English, political science, philosophy, history, Sanskrit, mathematics, statistics and Hindi, ये सारे एमए के प्रोग्राम ये करवा दी कौन, lady shri ram college. इसके अलावा अगर हम गार्गी कॉलेज की बात करें तो भैया आर्ट्स और साइंस के कोर्सेज ही ये यूजी एंड पीजी के कंडक्ट करवाती है। बहुत बढ़िया, यहां कंपैरिजन हो गया। बात डिपार्टमेंट्स की कर लेते हैं, बिना डिपार्टमेंट के कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, क्योंकि यही डिपार्टमेंट ही जिम्मेदार होते हैं आपके पर्टिकुलर कोर्सेज के लिए, सारे प्रोग्राम के लिए। तो भाई क्या क्या यहाँ पर डिपार्टमेंट्स हैं lady Shri Ram college BA programme के लिए, यहां पर भैया बीए प्रोग्राम का एक अलग से ही डिपार्टमेंट है, ठीक है। इसके अलावा कॉमर्स का डिपार्टमेंट अलग है, कंप्यूटर साइंस का अलग है, इकोनॉमिक्स का अलग है, एलिमेंट्री एजुकेशन, इंग्लिश, जर्नलिज्म, ये इनके डिपार्टमेंट्स और भी है, अगली स्लाइड में दिखाऊंगा, डोंट वरी। यहां गार्गी कॉलेज की बात करें तो बॉटनी डिपार्टमेंट, फिजिक्स हो गया, एलिमेंट्री एजुकेशन, पॉलिटिकल साइंस हो गया, मैथमेटिक्स, बिजनेस, इकोनॉमिक्स, साइकोलॉजी, ये डिपार्टमेंट्स है। तो भाई डिपार्टमेंट्स तो पर्याप्त है, कहीं से कमी नहीं है किसी भी प्रकार की। एलिजिबिलिटी और सिलेक्शन क्राइटेरिया की अगर बात करें तो lady shri ram college में बीए या बीए ऑनर्स प्रोग्राम के लिए, यानी यूजी प्रोग्राम की बात चल रही है बेसिकली, तो भैया कैंडिडेट को क्या बारहवीं पास तो होना जरूरी है, उसके पहले तो आप कर भी नहीं सकते ना किसी भी हालत से। इसके अलावा यहां पर जो मेरिट है उसके बेसिस पर ही डायरेक्टली एडमिशन होता है, प्योरली मेरिट बेस्ड एडमिशन होता है। यहां पर कोई सिफारिश की आप बात करें तो नहीं हो सकती। पर्सनल इंटरव्यूज जो है वो भी लिए जाते हैं यहां पर। हालांकि हालांकि अभी इस बार का आपको पता ही है, delhi university में सेंट स्टीफन ने भी बोला था कि भाई हमें इंटरव्यूज वगैरह कराने हैं, उसके कारण लेट हो गई थी लिस्ट वगैरह। तो ये सीयूईटी जब से आई है, मतलब लास्ट ईयर से 2022 से, तो यहाँ पर अभी तक ये कंफर्म नहीं हुआ इंटरव्यूज का। हो सकता है नेक्स्ट सेशन में ये चीज यहाँ क्लियर हो जाए कि आपकी सीयूईटी के बेसिस पे, और अगेन जो पहले भी चलता था, देखो डीयू के साथ यही है, तभी तो वो सबसे टॉप यूनिवर्सिटी है इंडिया की, तो भाई उसके साथ क्या होता है कि वो इंटरव्यूज भी कंडक्ट कराता है। तो यहाँ लेडी श्रीराम भी ऐसा ही करवा रही थी अभी तक तो, लेकिन अभी देखते हैं क्या कैसा सिस्टम चेंज हो पाएगा। gargi College की बात करें, यहाँ पर मैथ्स के कैंडिडेट को क्या है भैया 45% मार्क्स आपके ट्वेल्थ में होने चाहिए और यहाँ पर मैथमेटिक्स में 50% आपके मार्क्स होने चाहिए। बॉटनी, जूलॉजी और माइक्रोबायोलॉजी जो बच्चे कर रहे हैं ट्वेल्थ में, उनके लिए क्या है, बारहवीं में 55% स्कोर होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में। साथ ही साथ फिजिक्स और केमिस्ट्री वाले जो कैंडिडेट हैं उनको भैया 55% मार्क्स होने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और 50% होने चाहिए इंग्लिश में, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ में 55% होने चाहिए। तो इनका थोड़ा सा सिलेक्शन क्राइटेरिया इस हिसाब से है कि ये चाहते हैं कि जो क्रीम है ना, क्रीम मलाई जो आती है ना भाई ऊपर दूध के ऊपर, वो क्रीमी बच्चे चाहिए ताकि अच्छा परफॉर्मेंस तभी तो होगा ना भाई। डीयू यूनिवर्सिटी अपने आप में टॉप हो जाती है। बहुत बढ़िया। चलिए बीकॉम ऑनर्स के लिए या लेडी श्रीराम में कैंडिडेट जो है उनको बारहवीं पास करनी अनिवार्य है। यहाँ पर मेरिट बेस होता है, पर्सनल इंटरव्यू लिया जाता है, ये इनके लिए है। gargi College की बात करें तो यहाँ पर बैचलर्स डिग्री के लिए आपको आ, मतलब पीजी डिग्री के लिए अगर मान लीजिए पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाह रहे हैं तो आपकी पहले बैचलर डिग्री में एटलीस्ट एटलीस्ट कितने 60% का स्कोर होना चाहिए। बाकी सीयूईटी पीजी के द्वारा आपको यहाँ पर मेरिट बेस में एडमिशन जरूर मिल जाएगा। यहाँ श्री राम कॉलेज में बीएससी ऑनर्स के लिए वही सेम आपके साइंस फील्ड में बारहवीं कक्षा में आपके आ, पास होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर मेरिट बेस होगा और इंटरव्यू लिया जाता है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सिलेक्शंस की। अब बात करते हैं किसकी, इंफ्रास्ट्रक्चर की, क्योंकि बिना किसी कॉलेज में इंफ्रास्ट्रक्चर के मन तो लगता नहीं है। अगर अच्छा कॉलेज दिखे ना तो अंदर से मन नहीं होता पढ़ने या कॉलेज जाने का। ये ऐसा बहुत सारे बच्चों के साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ करता था इनिशियली। तब तक मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा नहीं हुआ करता था, लेकिन जब से पढ़ाई में अच्छा हुआ तो फिर इंफ्रास्ट्रक्चर छोड़ो। तो बच्चे दो प्रकार के होते हैं, एक तो पढ़ने आते हैं और एक घूमने फिरने के हिसाब से कि भाई डिग्री कंप्लीट हो जाए, तो जो घूमने फिरने के हिसाब से आते हैं उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ देखें lady shri ram college की बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है एक्सेसिबिलिटी की बात करें, auditorium, seminar hall, book store, library, bank facility, computer statistics laboratory हो गई, मेडिकल रूम्स हो गए और कैफे एंड कैंटीन्स की प्रॉपर व्यवस्था तो है ही। गार्गी कॉलेज में भी सेम लगभग library, student common room, open air theatre है, ये, ये थोड़ी सी अच्छी चीज है, ठीक है। ऑडिटोरियम है, सेमिनार हॉल है, इनका खुद का हॉस्टल नहीं है, ये एक बहुत बड़ी समस्या है, ये याद रखिएगा। बाकी कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। लैब्स हो गया, कंप्यूटर फैसिलिटी हो गई, फूड कोर्ट हो गया, बायो इंफॉर्मेटिक इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी है, यूनियन रूम है, साथ ही साथ मेडिकल फैसिलिटीज हैं। तो गार्गी में है सारी व्यवस्थाएं, बस कोई एक समस्या को छोड़ दे अगर तो। चलिए नेक्स्ट हम स्कॉलरशिप्स की बात कर लें, क्योंकि बच्चा तो आता है पढ़ाई करने के लिए और बहुत सारे बच्चे जो बहुत अच्छे होते हैं पढ़ाई में, यानी मेरिट बेस्ड बच्चे होते हैं और उनका सिलेक्शन हो जाता है डीयू में, लेकिन पारिवारिक रूप से थोड़े से कमजोर हो जाते हैं। तो क्या उन्हें कौन कौन सी स्कॉलरशिप्स मिलती हैं? तो यहाँ दोनों कॉलेजेस में बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं, अलग अलग प्रकार की, कैसी कैटेगरी वाइज भी है, ठीक है, मेरिट बेस्ड भी है, इसके अलावा आप चाहे तो अदर स्कॉलरशिप्स भी मिल जाती हैं। तो भाई कौन कौन सी है? लेडी श्रीराम में बात करें तो वार्ड वेलफेयर स्कॉलरशिप है, केपीएमजी स्कॉलरशिप चलती है, जीएल बंसल स्कॉलरशिप है, एल्सा स्कॉलरशिप है, श्री ओंकारनाथ पंडित स्कॉलरशिप है, इसके अलावा Manohar Shyam Joshi scholarship, government scholarship भी है यहां पर जो बच्चे अवेल कर सकते हैं, बहुत सारी चलती। इसके अलावा गार्गी कॉलेज की बात करें तो भैया delhi university और all India post graduate scholarship है, ये पीजी के बच्चों के लिए याद रखिएगा, यूजी के लिए नहीं है। His holiness the pope scholarship, ठीक है ना, ये पॉप स्कॉलरशिप है भैया। इसके अलावा doctor V K R B Rao endorsement book grant है, यहाँ पे बुक की स्कॉलरशिप आपको मिल जाती है। श्री प्रेम प्रकाश अवार्ड दिया जाता है स्कॉलरशिप के रूप में, और यहाँ पर दिल्ली स्टेट कोऑपरेटिव बैंक का जो है वो भी बुक ग्रांट मिल जाती है, याद रखिएगा, ठीक है। सो बहुत सारी स्कॉलरशिप दोनों कॉलेजेस में है, आपको अवेल करना है। सबसे पहले तो कॉलेज को, उसके लिए आपको चाहिए है मार्क्स सीयूईटी में और ट्वेल्थ क्लास में। बहुत बढ़िया प्लेसमेंट। अब भाई पढ़ाई कर ली, पढ़ाई तो कर ली, कोई भी बच्चा पढ़ने के लिए तो आता ही है, पढ़ाई के बाद उसका फ्यूचर क्या है, हो गई कंप्लीट हमारी डिग्री, अब क्या किया जाए, या तो घर जाके वापस शादी कर ली जाए। गर्ल्स के साथ मोस्टली यही होता है कि घर वाले बड़ी मुश्किल से तो एक तो पढ़ाना चाहते हैं और पढ़ गई बिटिया तो अब क्या किया जाए, अब या तो शादी कर लो या बच्ची बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है तो आगे पढ़ा दो, और अगर नहीं तो इससे अच्छा क्या है, इंडिपेंडेंट होना बहुत जरूरी है, तब तो महिला बराबरी पे आएंगे ना। तो भाई हमें चाहिए प्लेसमेंट, और प्लेसमेंट के क्या कैसे रिकॉर्ड्स हैं दोनों कॉलेजेस में। अगर हम लेडी श्रीराम की बात कर लें या फिर गार्गी की बात करें तो भैया लेडी श्रीराम में हाईएस्ट प्लेसमेंट ऑफर जो था लास्ट 2021 का 37.8 एलपीए का था। मतलब समझ पा रहे हैं, लगभग 36 लाख यानी कि 3 लाख प्रति माह से भी ज्यादा आपका यहाँ पे एक हाईएस्ट प्लेसमेंट ऑफर गया हुआ था। एवरेज की बात करें तो 9.8 एलपीए बहुत कम नहीं होता है, 9,80,000 रुपए सालाना का ये पैकेज है जो ऑन एन एवरेज बच्चियों को मिला है, तो बहुत अच्छा है एवरेज अगर बात करी जाए तो। नंबर ऑफ फाइनल प्लेसमेंट्स की बात करें तो 115 बच्चियां यहाँ पे ऑफर्ड की गई थी, प्लेसमेंट हो गया था इन पर 115 बच्चियों का। टॉप रिक्रूटर्स की बात करें तो यहाँ पर बार्कले हो गई, टेक्नोलॉजी, बार्कले टेक्नोलॉजी है एक्चुअली ये, ठीक है, <clears throat> इवैल्यूएजर हो गया, डी सौ हो गया, मैगिन्जी हो गई एंड कंपनी, ये इनके टॉप रिक्रूटर्स रहे जिन्हें बड़े बड़े पैकेजेस पे बच्चों को रखा हुआ। यहाँ गार्गी कॉलेज की बात करें तो इनका हाईएस्ट जो प्लेसमेंट है वो पैकेज गया है 19.5 का, ये भी बहुत कम नहीं है, याद रखिएगा। एवरेज पैकेज जो है 4.38 एलपीए का है, जो कि ठीक है। इसके अलावा ग्रोस वैल्यू की बात करें तो 6.3 करोड़ के यहाँ पर पैकेजेस सारे बच्चों को मिला के गए थे। नंबर ऑफ रिक्रूटमेंट्स यहाँ पर लेडी श्रीराम से ज्यादा होते हैं, 195 यहाँ पर बच्चे रिक्रूट करे गए थे। इनके टॉप रिक्रूटर में डी सौ इन कंपनी हो गई, एसेंचर, डेलॉइट, ई वाई, विप्रो, इसके अलावा केपी मॉर्गन हो गई, पीडब्ल्यूजी हो गई। तो बहुत अच्छे अच्छे रिक्रूटर्स यहाँ पर भी आते हैं। तो भाई प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स दोनों के बहुत खराब तो नहीं है, इसका तो बहुत अच्छा है लेडी श्रीराम का, और इनका भी एवरेजेस बहुत अच्छा है गार्गी कॉलेज का। अपॉर्चुनिटीज की बात कर ले यहाँ पे तो भैया क्या क्या अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करी जाती है lady shri ram college के द्वारा या फिर गार्गी कॉलेज के द्वारा। तो lady shri ram college में इंटर्नशिप और इंडस्ट्रियल विजिट जो है प्रोजेक्ट्स हैं उनको ऑफर किया जाता है हर सेमेस्टर में बच्चों को, ठीक है। यहाँ पर स्टूडेंट्स के साथ क्या है भैया, फैकल्टी जो है वो कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा है, प्रोजेक्ट्स में उनकी मदद कर देते हैं, रिसर्च वगैरह में मदद कर देते हैं। बस याद रखिएगा कोई भी टीचर अपने आप से नहीं बोलता, उनको लगता है कि बच्चा प्रतिभावान है, उस बच्चे में गट्स हैं, वो कर लेगा अच्छा तो सपोर्ट करेंगे, नहीं तो कोई भी टीचर अपना टाइम वेस्ट नहीं करता, याद रखिएगा। तो ये इनिशिएटिव आपको खुद ही लेना पड़ेगा, आप अच्छा करेंगे तो टीचर्स और फैकल्टीज और सारे लोग आपका सपोर्ट यहाँ पे कर देते हैं। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज की बात करें तो यहाँ पर बच्चियां जो है मैक्सिमम कोर जॉब्स में जाती है। इसके अलावा प्लेसमेंट के लिए यहाँ पर टीएनपी सेल है, एंटरप्रेन्योरशिप सेल है, सारी चीजें हैं जो अवेल किया जाता है। मतलब आप अगर केवल जॉब करना चाहते हैं तो जॉब के लिए आपको व्यवस्था टीएनपी सेल करवा देगा, और अगर आप बिजनेस करना चाह रहे हैं तो एंटरप्रेन्योरशिप सेल आपको सारी की सारी जानकारी और बाकी चीजों को देगा ताकि आप भी चार लोगों को और जॉब प्रोवाइड कर पाए। इसके अलावा गार्गी कॉलेज की बात करें तो इंटर्नशिप और इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट की बात करें तो ये यहाँ पर हर सेमेस्टर में बच्चों को प्रोवाइड किया जाता है और फैकल्टीज के साथ कोऑर्डिनेशन अच्छा है तो रिसर्च वगैरह में वो आपका सपोर्ट करते हैं। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज की बात करें तो यहाँ पर बच्चे जॉब प्रेफर नहीं करते, हायर स्टडीज को प्रेफर करते हैं मोस्टली। प्लेसमेंट सपोर्ट के लिए टीएनपी सेल है, अलमनाई नेटवर्क इनका बहुत ही तगड़ा नेटवर्क है, याद रखिएगा। स्ट्रॉन्ग अलमनाई नेटवर्क है और प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी के लिए वो भी हेल्प कर देते हैं। तो भाई बहुत ज़रूरी है किसी भी कॉलेज में, किसी भी कॉलेजेस में आपके सीनियर्स ही आपके क्या होते हैं, फैमिली होते हैं, वही आपको जीवन में आगे लेके जाएंगे। अभी तक तो घर वालों ने सपोर्ट दे दिया भाई, है ना, अब आप बड़े हो गए तो अब आपका नेटवर्क तगड़ा होना चाहिए। घर वालों का नेटवर्क तो ठीक है, उनने यहां तक लाके खड़ा कर दिया, तो एलुमनाई नेटवर्क या आपके सीनियर्स ही हैं जो आपको जीवन में आगे बढ़ाने में सपोर्ट करेंगे। अब सीनियर्स चुनना आपका काम है, अच्छे या बुरे कौन से चुनना है आप। कैंपस लाइफ की बात करें तो हर बच्चे का, अब यहाँ हम बच्चियों की बात कर रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है, तो यहाँ हर बच्चियों का ख्वाब होता है कि भाई एक लाइफ जो है कैंपस की बहुत शानदार हो, क्योंकि क्योंकि यही वो पल है जो जी पा रहा है ना। इसके बाद हमारी ग्रेजुएशन हो गई या पोस्ट ग्रेजुएशन हो गई, फिर क्या, या तो जॉब या शादी, तो घर बार देखना है, दोनों चीजें। तो यही वो समय है जब हम मस्ती कर सकते हैं, अच्छे से पढ़ सकते हैं और अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं। तो कैंपस लाइफ कितना सपोर्ट करती है देख लेते हैं यहाँ पे lady shri ram college में। भाई अगर आप स्पोर्ट्स के दीवाने हैं तो स्पोर्ट्स फैसिलिटीज के लिए हर कोर्ट आपको मौजूद है यहाँ पर स्पोर्ट्स फैसिलिटी के तौर पे। कॉलेज इवेंट्स तो इतने हो जाते हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत ही हेक्टिक शेड्यूल हो, लगभग एक से तीन महीने का जो शेड्यूल है वो इनका इवेंट्स में जाता है, एक से तीन पूरे ईयर में बात कर रहे हैं हम, है ना। सो, बहुत सारे इवेंट्स यहाँ पर कंडक्ट कराए जाते हैं। मेस फूड की बात करें तो खाना, हालांकि देखो मैं सच बताऊं तो लड़कियों को मेस ऐस का पसंद होता नहीं है, बाहर आर खाने का होता है, लेकिन मेस भी इतना खराब नहीं है, मजा आ जाता है खाने में, ऐसा सुना है, मैंने गया नहीं हूँ मैं, है ना। <laughs> चलिए बहुत बढ़िया। ड्रेस कोड की बात करें तो ए है, कोई ड्रेस कोड नहीं है, आप जो चाहे अपनी मर्जी का पहन सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पे ड्रेस से संबंधित है नहीं। अटेंडेंस पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पढ़ने के हिसाब से आए हैं आप, मस्ती के लिए नहीं। सो आपको अटेंडेंस क्राइटेरिया पूरा करना होता है, अगर नहीं करते हैं तो आपको पेनल्टी इंपोज कर दी जाती है। तो भैया आपके लिए फिर आप ही जिम्मेदार हैं, यहाँ पर ये सीधे चीज है। बुक्स की बात करें एक्सपेंडिचर में, तो बुक्स अगर हम देखें तो भाई <clears throat> यहाँ पर एडिशनल आपको चार्जेस देने पड़ सकते हैं बुक्स के लिए। हालांकि वो वो कम ही होता है, बहुत कम लोग ही पढ़ने वाले होते हैं ना, मुझे ऐसा लगता है। नहीं, लेकिन आजकल गर्ल्स बहुत अच्छा परफॉर्म करती हैं पढ़ाई में, ठीक है। आउटसाइड मूवमेंट्स की बात करें गर्ल्स की, तो भाई साहब यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड टाइमिंग्स के साथ आप बाहर घूम फिर सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। रिस्ट्रिक्टेड याद रखिएगा, है ना, कि आपको यहाँ पर डायरेक्टली, क्योंकि hostel facilities inside in the college, college के अंदर ही है, सो आपको वो पूरी की पूरी चीजों को दायरे के हिसाब से करना होता है। यहाँ गार्गी कॉलेज में बात करें, स्पोर्ट्स फैसिलिटी है, कॉलेज इवेंट्स भी same to same one to three month का इनका कैलेंडर इवेंट से भरा रहता है साल भर का। मेस फूड अवेलेबल है, ड्रेस कोड की अगर बात करें तो वो भी नहीं है। एडिशनल एक्सपेंसेस यहाँ भी बुक्स के लिए देने पड़ सकते हैं। और यहाँ पर याद रखिएगा रूल्स एंड रेगुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। अगर आप रूल्स एंड रेगुलेशन को नहीं फॉलो करते हैं तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस आपको भुगतने पड़ सकते हैं, इसलिए याद रखिएगा कोई भी रूल वायलेट करने से पहले आप ये चीज जरूर दिमाग में रख लें कि क्या हो सकता है अगर मैंने ऐसा किया तो, बाकी फिर आपकी मर्जी है, कोई दिक्कत है नहीं। आउटसाइड मूवमेंट की बात करें तो बिल्कुल जा सकते हो, क्योंकि इनका खुद का कॉलेज मतलब हॉस्टल फैसिलिटी डायरेक्टली है नहीं, तो नॉट एट ऑल यहाँ पर कोई रिस्ट्रिक्शन है नहीं यहाँ पर बाहर मूवमेंट करने का। कॉलेज कल्चर की बात करें तो भैया किसी भी कॉलेज का कल्चर ही आपको डोनेट करता है दुनिया में। आगे बात जब करी जाती है तो वो कॉलेज के नाम से आपका होता है, आपका ग्रुप हो, आप जब दूसरे से बात करते हैं कि मैं लेडी श्री राम से हूं, तो अपने आप लोगों के दिमाग में वो इमेज आ जाती है कि वहां का कल्चर कैसा है। तो किसी भी कॉलेज का कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट होता है और वो उनके स्टूडेंट्स ही बनाते हैं। हालांकि देख लेते हैं यहाँ पर लोकेशनल डाइवर्सिटी की बात करें तो लोकेशन तो all over the India, India छोड़ो आपके आउट ऑफ द इंडिया भी यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है यहाँ पर पढ़ने आते हैं। सो यहाँ पर लोकेशनल डाइवर्सिटी की समस्या है नहीं। स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज की बात करें तो भैया टीचर्स हो गए, स्टूडेंट्स हो गए, ये लोग एक दूसरे का सपोर्ट करते रहते हैं बिल्कुल समय समय पर जैसी जरूरत पड़े। लैंग्वेज की बात करें जो कैंपस में यूज होती है, तो चूंकि ऑल ओवर द इंडिया और आउटसाइड इंडिया के स्टूडेंट्स हैं तो कोई एक पर्टिकुलर कोई लैंग्वेज का रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन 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 अब ऑब्वियस सी बात है, एक लोगों में लोगों में कम्युनिकेशन का प्रॉपर मीडियम जो है वो क्या है भाई साहब, इंग्लिश ही है। तो यहाँ पर कैंपस में मोस्टली इंग्लिश को प्रेफरेंस दी जाती है। सपोर्ट स्टाफ की लैंग्वेज की बात करें तो भैया वो अपनी नेटिव लैंग्वेज में यहाँ पर बातें करते हैं और चर्चा कर सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन की बात कर ले तो यहाँ पे कोई भी R R C S P, ये पांच डिस्क्रिमिनेशन के क्या होते हैं, बेसिस होते हैं, इन पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है आर्टिकल 15 के तहत, ठीक है। कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है यहाँ पे, चाहे फेस की बात करें, रेस की बात करें, किसी भी प्रकार से यहाँ पर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। gargi College की बात करें, लोकेशनल डाइवर्सिटी बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ outside of the state same to same आते हैं। इसके अलावा सपोर्ट सर्विसेज में टीचर और स्टूडेंट्स के यहाँ पर ग्रुप्स हैं जो बच्चों का सपोर्ट कर देते हैं। साथ ही साथ कैंपस में लैंग्वेज की बात करें तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज का, लेकिन यार बात तो कंपैरिजन की है, तो यार जब लोग कम्युनिकेट कर रहे हैं सो इंग्लिश is best ऐसा बोलते हैं, सो यहाँ पर इंग्लिश ही बोली जाती है same to same lady Shri Ram के जैसा। सपोर्ट स्टाफ की लैंग्वेज की बात करें तो वो अपनी नेटिव लैंग्वेज में ही बातें करते हैं, और डिस्क्रिमिनेशन की बात करें तो ना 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 ना, ये बिल्कुल अलाउ नहीं है किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन दोनों ही कॉलेजेस में। और बात कर लें एकेडमिक लाइफ की, क्योंकि आए तो हम पढ़ने के लिए हैं, तो पढ़ाई होती है कि नहीं होती, क्या है, तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहली चीज तो एकेडमिक शेड्यूल की बात करें तो भैया थोड़ा सा हेक्टिक शेड्यूल है कहां का, lady shri ram college का। हेक्टिक शेड्यूल मतलब क्या है यहाँ पे, हेक्टिक शेड्यूल मतलब ये नहीं, यहाँ पर लेक्चर्स थोड़े से क्वांटिटी यहाँ पर ज्यादा है एज कंपेयर टू गार्गी या बाकी के कॉलेजेस। मिरांडा के जैसा ही इनका भी सिस्टम है, हेक्टिक शेड्यूल हो जाता है यहाँ पर, 15 से ज्यादा लेक्चर आपके एक वीक में हो जाता है। तो भाई थोड़ा सा हेक्टिक शेड्यूल, क्योंकि इन लेक्चर्स के बाद प्रिपेयर भी तो करना है, बाकी की लाइफ भी तो जीनी, कैंपस लाइफ हो गई हमारी, बाकी सारी चीजें, तो हेक्टिक शेड्यूल मान लिया जाता है यहाँ पर किसका, लेडी श्रीराम का। वहीं अगर गार्गी की बात करें तो यहाँ पर मॉडरेट शेड्यूल है, बहुत ज्यादा हेक्टिक शेड्यूल नहीं है, 5 से 15 लेक्चर ही इनके पर वीक होते हैं, तो बहुत ज्यादा नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन यहाँ लेडी श्रीराम में तो थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है एज कंपेयर टू गार्गी की अगर हम बात करें। एग्जाम्स और टेस्ट की बात करें तो भाई सेमेस्टर सिस्टम यहाँ पर चलता है। सेमेस्टर वाइज एग्जाम्स और टेस्ट वगैरह कंडक्ट होते हैं। यहाँ भी सेम टू सेम यह है, सेमेस्टर वाइज ही सिस्टम चलता है, ठीक है। एग्जाम प्रिपरेशन की बात करें भाई साहब, आप ऐसा नहीं कर सकते कि वन डे एग्जाम में इंजीनियरिंग जैसा है ना कि एक रात पहले हमने पढ़ा और निकल लिए एग्जाम, ऐसा नहीं हो पाएगा। आपको साल भर पढ़ना पड़ता है, नहीं तो आप बड़े परेशान हो सकते हो उस कोर्स को लेके। तो भैया स्टूडेंट को क्या करना पड़ता है, राउंड द ईयर स्टडी यहाँ पे करना हो जाता है। और यहाँ भी सेम टू सेम समस्या है किसकी, गार्गी कॉलेज की भी, कि यहाँ आप वन नाइट फुल फाइट वाला काम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। राउंड द ईयर यहाँ पर आपको पढ़ाई कर लेनी पड़ती है। सिक्योरिटी सर्विसेज की बात करें, सराउंडिंग्स की बात करें यहाँ दोनों कॉलेजेस की, चूंकि girls colleges हैं और यहाँ पर सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है गर्ल्स के प्रोस्पेक्ट से, तो भाई साहब गार्ड एंड सीसीटीवी कैमरा जो है वो बिल्कुल हर जगह पे उपस्थित है, कुछ जगहों को छोड़ के, है ना, ठीक है। यहाँ भी सेम टू सेम है, यहाँ पे गार्ड्स एंड सीसीटीवी की सारी व्यवस्थाएं हैं, आपको हर जगह पे गार्ड्स मिल जाएंगे, CCTV camera most of the जो आपके आ, सारे के सारे गेट्स हैं और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जगह है वहां पर आपको कैमरास भी मिल जाते हैं। आउटसाइड एंट्री की बात करें तो हर व्यक्ति अलाउ नहीं है, आप परमिशन लेके आ सकते हैं, कोई समस्या है नहीं, परमिशन होगी तभी आ सकते हैं, कैंपस में घूम सकते हैं, लेकिन यहां पर बिना चेकिंग वगैरह के आप प्रवेश नहीं कर सकते। सेम टू सेम आपको बता दूं मैं तो यहां भी same to same Gargi college के भी यही रिस्ट्रिक्शंस हैं कि आप परमिशन के साथ कहीं भी घूम सकते हैं, कैंपस में कोई दिक्कत नहीं है, बिना परमिशन के आप कहीं नहीं एंटर कर सकते। रैगिंग, रैगिंग, रैगिंग बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। गर्ल्स बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है रैगिंग को लेके, हालांकि बॉयज भी बहुत ज्यादा होते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो रैगिंग का क्या क्राइटेरिया है, होती है कि नहीं होती, कॉलेज की क्या पॉलिसी है रैगिंग पे, दोनों कॉलेजेस में बात करें तो साफ सुथरी बात है भाई साहब, यहां पर आपको रस्टिकेट किया जा सकता है अगर आप गिल्टी पाए जाते हैं, तो पकड़े गए तो आपको कॉलेज से निकाल दिया जाएगा, बर्खास्त कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार के किसी भी रैगिंग से संबंधित किसी भी कार्य में आपको संलग्न नहीं होना है, किसी भी कॉलेज में, किसी भी कॉलेज में कहीं रैगिंग अलाउ नहीं है। इंडिया में रैगिंग हर जगह से बंद हो चुकी है, बस याद रखिएगा, ठीक है। हाँ, साफ सुथरी बात यही है, रैगिंग नहीं करना है तो नहीं करना है, और अगर कर रहे हैं, देखो बता रहा हूँ ऑफ द कैमरा की बात है, कर रहे हैं तो पकड़े मत जाओ, ऐसे तो नहीं करना है। थोड़ी मोड़ी चीजें हो जाती है बच्चों को सिखाने के लिए कि आप सीनियर्स हैं तो जूनियर को सिखाने के लिए, लेकिन हाँ रस्टिकेशन का तब भी आपके पास क्या है, सीधा चांस है अगर पकड़े जाते हैं तो रस्टिकेट आप किए जाओगे। यहाँ भी सेम टू सेम है, रैगिंग कहीं भी नॉट एट ऑल अलाउड, कहीं नहीं है एक रत्ती किसी कॉलेज में रैगिंग तो साफ सुथरे तौर पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है, अगर पकड़े गए तो सीधे बर्खास्त कर दिए जाओगे, कोई नहीं सुनी जाएगी कि क्या हुआ था, क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, गलत नाम भी ले लिया गया तो रस्टिकेट, ठीक है, याद रखिएगा। सिक्योरिटी सराउंडिंग्स में आगे हम बात करें तो हॉस्टल प्रेमाइसेस को अगर आप छोड़ना चाहें तो क्या कैसी प्रोसेस है, मतलब जा सकते हैं कि नहीं जा सकते, तो बिल्कुल जा सकते, कोई समस्या है नहीं। लेकिन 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 अथॉरिटी से आपको यहाँ पे क्या है, क्या है, परमिशन लेनी पड़ती है। लेकिन यहाँ अगर बात करें तो यहाँ भी अथॉरिटी से ही परमिशन लेनी पड़ती है जनरली, वो अथॉरिटीज जहां आप स्टे कर रहे हैं उनसे, ठीक है। कॉलेज एक्सेसिबिलिटी की बात कर ले तो भैया ट्रांसपोर्ट की हर सुविधा मुहैया है। वैसे तो यार आपको बता दें कि जब भी आप जाओगे दिल्ली यूनिवर्सिटी तो मेट्रो का इतना बढ़िया जाल बिछा हुआ है दिल्ली में, तो कोई दिक्कत रहती नहीं है। और वैसे भी आपके ऑटो हो गए या फिर बाकी रिक्शा विक्शा सारी चीज़ों की फैसिलिटी आपको ओला उबर वगैरह भी मिल जाती है, ठीक है। सो सारे ऑल मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट यहाँ पर अवेलेबल है दोनों ही कॉलेजेस में ट्रांसपोर्ट, ठीक है भाई, कोई दिक्कत परेशानी किसी को भी। और इसी के साथ भाई साहब हमने कंपेयर किया किसको, lady Shri Ram versus Gargi colleges. दोनों ही गर्ल्स कॉलेज है, दिल्ली से अफिलिएटेड है डीयू से, और दोनों की रैंकिंग भी अच्छी है। हालांकि इन दोनों कॉलेजेस में कंपैरिजन बहुत ऐसा तो नहीं है, लेकिन भारी तगड़ा किसका है यहाँ पे आप खुद ही समझ पा रहे होंगे। lady shri ram college फिर भी दोनों में बेस्ट कॉलेज है। बाकी आपके रिव्यूज पर डिपेंड करता है आपको कौन सा कॉलेज चाहिए, कौन सा कॉलेज मिल रहा है और क्या आप कोर्स लेना चाहते हैं। तो बने रहिए ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल पर, और दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि उनका भी भला हो। और भाई मिलते हैं अगले कंपैरिजन वीडियो में, अगले, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel. And do not forget to like, share and subscribe.